अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज बना रही हूँ मैं iftar special dhokla. बहुत मज़ेदार बन के तैयार होता है, हेल्दी होता है, सबसे अच्छी बात यह है ऑयली नहीं होता है। तो इसकी आसान सी रेसिपी देख लेते हैं और उम्मीद है आपको वीडियो और रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। परफेक्ट और स्पॉन्जी dhokla बनाने के लिए मेजरमेंट्स का बहुत ध्यान रखना है आपने। तो यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून शक्कर ले ली है क्योंकि थोड़ा सा खट्टा मीठा अच्छा लगता है dhokla. आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है और एक टेबलस्पून मैं इसके अंदर कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। कॉर्नफ्लावर से ही होता है ना, जब dhokla पकने पे राइस तो हो जाता है मगर थोड़ी देर के बाद वो फ्लैट हो जाता है, तो कॉर्नफ्लावर से वो नहीं होगा। आधा चम्मच इसमें डाल दिया मैंने साइट्रिक एसिड। अच्छा, अगर आपके पास साइट्रिक एसिड नहीं है तो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी कि आप इसकी जगह आप क्या यूज़ कर सकते हैं जिससे परफेक्ट और बहुत ही स्पॉन्जी dhokla बन जाएगा। एक टेबलस्पून मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल ले लिया। कोई भी आप सनफ्लावर ऑयल या फिर कॉर्न ऑयल ले लीजिए, बस तेज़ खुशबू वाला ऑयल मत लीजिएगा, जैसे कि सरसों का तेल या फिर ऑलिव ऑयल। आधा कप पानी ले लिए रूम टेम्परेचर पे और पानी डाल के इन सब चीज़ों को हम पहले मिक्स कर लेंगे। ये स्टेप करने का सिर्फ रीज़न यही था कि शक्कर वगैरह जो साइट्रिक एसिड है वो अच्छे से घुल जाए, उसका दाना ना रहे। तो देखिए ये शक्कर जो है ना अच्छे से घुल गई है, अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब बेसन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे छन्नी में मैंने डाल दिया है एक कप भर के बेसन, ये दबा के मैंने लिया है बेसन और एग्जैक्ट मेजरमेंट मैं आपको बताऊँ तो ये 150 ग्राम से करीब बेसन है। अगर आप बिना दबाए बेसन लेंगे कप के हिसाब से तो तकरीबन वो 120 125 ग्राम्स के करीब बेसन पड़ेगा। ये पूरा 150 ग्राम्स है। तो बेसन को छन्नी से एक बार छान लेंगे, इससे क्या होगा, एक तो लम्स ख़त्म हो जाएंगे और बेसन में ना थोड़ी सी एयर आ जाएगी, तो बैटर जो है ना बहुत अच्छे से फ्लफ़ी बन के तैयार होगा। तो बेसन को छानने के बाद इसके अंदर डाल दूँगी मैं जो ये मिक्सचर बना के रखा है। तो एक बार में ये सारा मिक्सचर डाल दिया है मैंने, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी अभी इस्तेमाल नहीं किया था शुरू में। और फोक की हेल्प से या एक विस्कर की हेल्प से इसको आप मिक्स कर लीजिए। और पानी जो है मैंने दोबारा से आधा कप पानी और लिया है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूंगी, फिर मैं आपको बताती हूँ कि मुझे कितना पानी लगा है इसका परफेक्ट बैटर बनाने के लिए। ये देखिए बेसन जो है ना मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, कुछ इसको फेंटा वगैरह नहीं है बहुत ज़्यादा, बस एक स्मूथ बैटर इसका तैयार कर लिया है। और ये देखिए इस तरीके का ये फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए, ना ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला है। और इतना बेसन को फेंटने के लिए मैंने ये आधा कप पानी जो बाद में और लिया था ना, तो ये आधा कप पूरा पानी लग गया। तो मतलब है कि पूरा एक कप पानी, आधा कप शुरू में और आधा कप अभी एक कप पानी लग चुका है। इसको मैंने ढक के साइड में रख दिया है, बहुत ज़्यादा इसको हमें रेस्ट नहीं करना है, बस बाकी के स्टेप्स करेंगे तब तक बेसन रेस्ट करता रहेगा। तो मैंने यहाँ पे ये केक टिन ले लिया है, आप चाहें तो कोई थाली वगैरह ले लें। और इसको पहले अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, तेल डाल देंगे। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा ना बटर पेपर भी लगा रही हूँ ताकि dhokla निकलने में आसानी रहे। और इसको जो है इसके ऊपर भी हल्का सा तेल लगा दिया बटर पेपर पे, तो इसको साइड में रख देते हैं। और ढोकले को हमने स्टीम करना है तो वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए कढ़ाई के अंदर मैंने ये स्टैंड रख दिया है आप कोई जाली वगैरह रख सकते हैं इसके अंदर और इसके अंदर पानी डाल देंगे और इसको ढक देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे उबाल आने का वेट कर लेंगे। और जब तक ये पानी उबल रहा है, बेसन की तरफ चलते हैं, अब इसमें आगे का नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। तो तकरीबन 10 से 12 मिनट लगे हैं, ये बेसन अच्छे से भीगा हुआ था। तो एक बार मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। आधा टीस्पून मैंने इसको लेवल से जो है बेकिंग सोडा इसमें डाला है। अगर आप साइट्रिक एसिड नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आप बेकिंग सोडा भी यूज़ नहीं करेंगे। आप इसकी जगह इस वक्त जो है एक चम्मच, एक टीस्पून इनो जो फ्रूट सॉल्ट आता है ना, आप वो यूज़ कर लीजिए। और देखिए सोडा डालने के बाद क्योंकि इसमें साइट्रिक एसिड मिला हुआ था तो दोनों का रिएक्शन होता है, तो बैटर जो है ना कितने अच्छे से देखिए फूल गया है। और आप इनो डाल रहे हैं तो ये वो भी इस तरीके से फूल जाएगा। तो या तो साइट्रिक एसिड और सोडा मिला के डालिए या फिर जो है इनो यूज़ कर लीजिए। ये अच्छे से बैटर मैंने मिक्स कर लिया है। और अब जो है जो हमने जो केक टिन तैयार करके रखा था ना, इसीलिए वो पहले तैयार करके रखा था क्योंकि आप ये सोडा या फिर जो भी फ्रूट सॉल्ट यूज़ कर रहे हैं, इनो यूज़ कर रहे हैं, वो आपको मिक्स करके रखना नहीं है बैटर। इसको फ़ौरन केक टिन में हम इसको डाल देंगे और थोड़ा सा केक टिन को शेक कर लेंगे ताकि बैटर जो है ना इवन हो जाए। और इसके बाद इसको जो है कढ़ाई के अंदर जो पानी उबल रहा है ना उसमें रखेंगे। तो ये देखिए पानी अच्छे से बॉईल हो रहा था। अब मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है और मीडियम फ्लेम पे हमने ये ढोकले को जो है ना 15 से 17 मिनट, 15 टू 17 मिनट्स ही इसको स्टीम करना है। आप 15 मिनट बाद एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर टूथपिक थोड़ी सी गीली आती है तो आप 1 से 2 मिनट और इसको स्टीम कर लीजिएगा। तो ये मैंने देखिए पूरे 17 मिनट जो है 17 मिनट्स घड़ी में देख के इसको चेक किया है और टूथपिक देखिए बिल्कुल साफ़ आ रही है, बैटर बिल्कुल भी इस पर चिपका हुआ नहीं है। तो मतलब है dhokla अच्छे से कुक हो चुका है। केक टिन को मैंने निकाल दिया, काउंटर टॉप पे इसको रख दिया है और इसको हमने कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे आने देना है, इसको पूरा ठंडा हो जाने देना है। गरम गरम में ही आप इसको डीमोल्ड मत कीजिएगा। और जब ये पूरा ठंडा हो जाए तो छुरी से जो है आप इसके साइड्स को थोड़ा सा एजेस को जो है छुरी चला लीजिए ताकि थोड़ा सा रिलीज़ हो जाए एजेस जो है। और उसके बाद इसको आप किसी प्लेट के ऊपर इसको टिन को उल्टा करके इसको डीमोल्ड कर लीजिए। देखिए इस तरीके से, देखिए कितनी आसानी से निकल आया है dhokla. छुरी की मदद से इसकी आपने जितने बड़े पीसेस रखने हैं उसके हिसाब से आप इसको कट कर लीजिए। ये मैंने दोनों तरफ से कट कर लिया है और ये देखिए आप dhokla कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल स्पॉन्ज की तरह हो रहा है। देखिए मैं इसको मुट्ठी में दबा रही हूँ और ये किस तरीके से वापस अपने शेप में आ जा रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं और इसके लिए जो है ना इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए मैंने कढ़ाई में 2 टेबलस्पून तेल डाल दिया है और जब तेल गर्म हो गया तो इसमें 1 चम्मच मैंने राई दाना डाला है और साथ में मैंने इसमें 2 चुटकी हींग डाल दी है। इसको बस हल्का सा कड़कने दें और इसके अंदर अब डाल दिए हरी मिर्च। ये 3 हरी मिर्च को मैंने बीच में से आधा कट करके इसमें डाल दिया था। ये मैं डाल रही हूँ कड़ी पत्ता, 15 से 16 आप इसमें पत्ते डाल दें कड़ी पत्ता के, फ्रेश हैं तो आप बहुत अच्छी बात है, आप फ्रेश यूज़ कर लीजिए। मेरे पास ये सूखे वाले थे।
बस हल्का सा इसको फ्राई करना है दस सेकंड के करीब और उसके बाद इसमें मैंने डाल दिया है एक कप पानी। और पानी के साथ इसमें हम डालेंगे शक्कर, दो टेबलस्पून के करीब मैंने शक्कर डाली है। आधा चम्मच मैंने इसके अंदर नमक डाल दिया है थोड़ा सा फ्लेवर बैलेंस करने के लिए। और इसके अंदर हम आधा नींबू का रस ये निचोड़ के डाल देंगे। तो इसका जो तड़का है ना बहुत ही खट्टा मीठा सा बन के तैयार होता है, तो dhokla बहुत ही टेस्टी लगता है। तो पानी में बस एक उबाल आने दीजिए, बस इतना इसको पकाना है कि शक्कर जो है ना और सारी चीज़ें जो है अच्छे से घुल मिल जाएँ। और उसके बाद इसकी गैस को बंद कर दीजिए। और अब इस तड़के को हल्का सा बस बॉइलिंग पॉइंट से थोड़ा सा कम हो जाए, तो हल्का सा ठंडा हो जाए, उसके बाद इसको आप डाल दीजिए ढोकले के ऊपर। तो ऑलमोस्ट सारा पानी इसके ऊपर आ जाएगा, क्योंकि बेसन है ना, ये सारा पानी पी लेता है और तभी जो है dhokla बहुत ही मॉइस्ट बन के तैयार होता है। तो देखिए मैंने सारा तड़का जो है, सारा पानी जो है ना ढोकले के ऊपर डाल दिया है। और इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा बारीक काट के हरा धनिया भी डाल दिया है। अगर आपको पसंद है तो आप फ्रेश नारियल को जो है ना वो भी आप घिस के डाल सकते हैं, या फिर जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है ना, नारियल का बुरादा, वो भी डाल सकते हैं अगर आपको वो पसंद है तो। और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार स्पॉन्जी सा खट्टा मीठा सा dhokla बन के तैयार हो चुका है। और ये देखने में जितना मज़ेदार लग रहा है ना, बनता बहुत ही मज़े का है, हेल्दी बहुत है और बहुत जल्दी बन जाता है। इसमें आपने ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, पंद्रह मिनट लगना है इसको स्टीम होने में, पाँच मिनट लगने हैं तड़के में और पाँच मिनट लगना है बैटर बनने में। तो इफ्तार के लिए बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही झटपट बन जाने वाली डिश है ये। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।